Hello friends, I Vinod Yadav welcome you all again on my YouTube channel vinchemistry। जैसे कि कल मैंने आपसे कहा था कि मैं आपके लिए क्विजेस लेके आऊँगा chapter number 2 tenth class acid bases and salts. तो this is quiz chemistry quiz number 6। अब इससे पहले जो 5 क्विज हुई थी वो पहले चैप्टर में से थी और ये आपका एसिड बेस साल्ट की पहली क्विज है, पर टोटल क्विज मेरी छठी है। This is my sixth chemistry quiz for N.T.S.E students. ठीक है, रूल्स वैसे ही हैं, क्वेश्चन आपके सामने आएगा, चार ऑप्शन आपके सामने आएँगे, एक एक करके हम उसको देखेंगे, फिर आपको टाइम दिया जाएगा 10 सेकेंड का, अपने सही ऑप्शन का आप टिक लगाएँगे और आपके सामने सही आंसर आ जाएगा। ओके, अब ये है आपका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। चलिए start. Sodium carbonate is also called option A baking soda, washing soda, bleaching powder, bread soda. आपका टाइम शुरू होता है। और आपका सही आंसर है वॉशिंग सोडा। ओके, ये टेंथ क्लास के एनसीईआरटी सिलेबस में से उठा हुआ क्वेश्चन है और ये आपका N.T.S.E में आया हुआ सवाल है, ये आपका मिजोरम N.T.S.E में आया हुआ सवाल है। ओके, now question number 2 आपके सामने है। What is the chemical formula of plaster of Paris? Option A, देख लीजिए अपने फॉर्मूलाज को, option B, option C, option D. आपका टाइम शुरू होता है अभी। और आपका सही आंसर है कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट। फॉर्मूला होता है C A S O four point half H two O. Okay, उसके बाद आपका अगला सवाल आएगा आपके सामने अभी क्वेश्चन नंबर 3 जो आपके सामने आ चुका है। Choose the correct option from the following. Option A, salt of strong acid and strong base have pH value of 6. Option B, salt of a weak acid and strong base have pH value of 4. Option C, salt of a weak base and strong acid have pH greater than 7. Sodium chloride have pH is equal to 7. आपका टाइम शुरू होता है, वो वीकनेस नहीं है, वीक बेस है। ओके, सी ऑप्शन में कोई दिक्कत नहीं, मैंने बता दिया आपको।
और आपका बिल्कुल सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर डी। क्यों? देखो जो ए ऑप्शन है उसमें जो साल्ट बनेगा वो है आपका स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस का है बनने वाला है, न्यूट्रल साल्ट बनने वाला है, तो उसका तो पीएच छः हो ही नहीं सकता, सात होना चाहिए। अगले केस में जो साल्ट बनेगा बी में वो बेसिक साल्ट बनेगा, क्योंकि एसिड वीक है उस केस में, बेस स्ट्रॉन्ग है, उसका पीएच सात से कम हो नहीं सकता, सात से ज़्यादा होगा। और अगले केस में वीक बेस है और स्ट्रॉन्ग एसिड है, तो स्ट्रॉन्ग एसिड का मतलब वो एसिडिक साल्ट बनाएगा, तो उसका पीएच तो सात से कम होना चाहिए। लेकिन जो डी ऑप्शन है उसमें जो सोडियम क्लोराइड है वो एक न्यूट्रल साल्ट है। क्यों? Because it is made up of a strong base NaOH sodium hydroxide and a strong acid hydrochloric acid, जिसकी वजह से उसका पीएच सेवन बिल्कुल सही लिखा गया। ऐसे क्वेश्चंस को आपने ध्यान से स्टेटमेंट्स को पढ़ना है, फिर इमेजिन करनी चीज़ें। ओके, तुक्का नहीं मारने के आना है इसकी, ऐसी तुक्का लग जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्थ आपके सामने आएगा। Which acid is found in tomato and tamarind? Tamarind होती है इमली। Option number A acetic acid and oxalic acid. Option number B oxalic acid and citric acid. Option number C citric acid and acetic acid. Oxalic acid and tartaric acid. आपका टाइम शुरू होता है और आपका सही आंसर है oxalic acid and tartaric acid. अब ये क्वेश्चन भी आपका आया हुआ है N.T.S.E exam में, और ऐसे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने के लिए आपके पास जो बुक्स हैं एनसीईआरटी की हो या कोई दूसरी पब्लिकेशंस की हो, उन्होंने प्रॉपर टेबल बना के दे रखा है। एसिड वाले पार्ट में देखना कि कौन कौन सी इंपॉर्टेंट एसिड्स हैं, कौन कौन से उनके इंपॉर्टेंट सोर्स हैं। क्लियर हो गया? ये तो लर्न करना है आपको। अब आपका क्वेश्चन नंबर फिफ्थ आएगा। A pH of a solution is 8. Its hydronium ion concentration is option number A log 10 की पावर माइनस एट, 10 की पावर एट, 10 की पावर माइनस एट, नन। आपका टाइम शुरू होता है और इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी। आपने अगर पीएच के सवाल किए होंगे टेंथ क्लास में तो पीएच का फॉर्मूला क्या होता है बताइए? नहीं, हाइड्रोनियम आयन का फॉर्मूला क्या होता है? टेन की पावर माइनस पीएच, और माइनस पीएच होता है कि नहीं होता? अब यहाँ पे माइनस एट है तो इसका मतलब आपको पीएच दे दिया एट, तो हाइड्रोनियम आयन कंसंट्रेशन क्या होगा? टेन की power minus eight, C option. आपका अगला क्वेश्चन आपके सामने आएगा, question number six, acidity in the sugar cane juice is removed by adding option A calcium hydroxide, carbon dioxide, sulphur dioxide, water. आपका टाइम शुरू होता है अभी, और आपका सही आंसर है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। ये फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है, you have to remember this question. Okay, आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा question number seventh, pH of a neutral solution is, बेहद आसान क्वेश्चन है। Option A eight, B option seven, C option five, D option one. आपका टाइम शुरू होता है अभी, और इसमें एक्सप्लेनेशन की कोई जरूरत नहीं है। आपका सही ऑप्शन है सेवन। ओके, आपका अगला क्वेश्चन आएगा अभी question number eighth, salt made up of non metallic element only is, option A sodium chloride, ammonium chloride, aluminium nitride, magnesium chloride. आपका इनके formulas N A C L, N H four C L, A L N, M G C L two. आपका टाइम शुरू होता है अभी, और आपका बिल्कुल सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, देखो सोडियम क्लोराइड में सोडियम एटम है जो कि मेटल है, अल्युमिनियम नाइट्राइड में अल्युमिनियम एलिमेंट है जो खुद एक मेटल है, मैग्नीशियम क्लोराइड में एम जी एलिमेंट है जो मेटल है। अब अमोनियम क्लोराइड में देखो, ammonium ion is made up of nitrogen and hydrogen which are considered as non metals. Chloride is made up of chlorine atom which is also considered as non metal. और क्वेश्चन में ये पूछा था कि किस साल्ट में नॉन मेटेलिक एलिमेंट ही प्रेजेंट है, इसलिए आपका सही ऑप्शन है option number B ammonium chloride. It is a pure non metallic elements, it is made up of non metallic elements. Okay, now question number ninth, Identify an acid among the following. Option number A, यहाँ फॉर्मूले दिए जा रहे हैं आपको, K O H, N A O H, B O H का whole thrice, L I O H. दिमाग लगाइएगा थोड़ा सा, आपका टाइम शुरू होता अभी। और इसका बिल्कुल सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, अभी ऑब्जेक्शन कर सकते हैं सर, आपने तो बताया था थ्योरी में कि ओ एच जहाँ पे आ गया बेस होता है, और यहाँ तो चारों में ही आपको ओ एच दे रखा है। पर मैं बता देता हूँ B O H whole thrice इसका एक तरीका है लिखने का, पर इसका जो सही फॉर्मूला है वो होगा H three B O three, it is a boric acid. K O H क्या है, potassium hydroxide. N O H क्या है, सोडियम हाइड्रोक्साइड, और डी क्या है, लिथियम हाइड्रोक्साइड। ये बोरॉन हाइड्रोक्साइड नहीं है, ये बोरिक एसिड है। इसका दूसरा फॉर्मूला होगा H three B O three, इसलिए सी, इसको प्लीज आप याद रखिएगा क्वेश्चन को। क्लियर हो गया आपको? Now question number tenth, which metal cannot displace hydrogen from dilute acids? Option number A zinc, option number B magnesium, copper, all. आपका टाइम शुरू होता है अभी, बेहद आसान क्वेश्चन है ये, और आपका सही आंसर है option number third. It is based on that activity series which you have read in chapter number first also. Okay, अकेला कॉपर ऐसा एलिमेंट है जो हाइड्रोजन के नीचे है, दो तो है नहीं, जिंक मैग्नीशियम तो है नहीं। क्लियर हो गया? तो जब हाइड्रोजन से नीचे लाई कर रहा है तो एसिड के हाइड्रोजन को कैसे रिप्लेस कर देगा वो? Is that clear? Now question number eleventh, the pH of a solution which turns red litmus into blue will be, red से ब्लू होगा लिटमस, उसका पीएच बताना सॉल्यूशन का। Option number A one, two, ten, seven. आपका टाइम शुरू होता है अभी, और आपका बिल्कुल सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर थर्ड। क्यों दिया है थर्ड? देखो क्वेश्चन को देखो, आपका सॉल्यूशन रेड लिटमस को ब्लू में कन्वर्ट कर रहा है। रेड को ब्लू में कौन करते हैं? बेस करते हैं। कौन करते हैं? बेस करते हैं। तो बेस का पीएच सात से ज़्यादा होना चाहिए, इसलिए फर्स्ट और सेकंड तो वैसे कैंसिल है, एसिडिक सॉल्यूशन है, और सात क्यों कैंसिल है, वो न्यूट्रल का होता है, तो एक बचा आपका टेन, इसलिए इसका ऑप्शन सी आएगा आपका answer. Okay, now next question, question number twelfth, The yellow colour of turmeric powder changes to reddish brown in the presence of option number A acidic salt solution, basic salt solution, neutral salt solution, none. आपका टाइम शुरू होता अभी। और आपका सही आंसर है बेसिक साल्ट सॉल्यूशन। अगर आपने इंडिकेटर्स पढ़े होंगे ध्यान से तो वहाँ पे टर्मरिक पाउडर भी आया होगा ना कि yellow colour of turmeric powder changes to reddish brown colour in the presence of a base. इसका एग्जाम्पल आप घर पे भी करके देख सकते हैं। अगर आपकी वाइट शर्ट के ऊपर आपके सब्जी का दाग लग गया जो येलो कलर का होता है, हल्दी की वजह से येलो कलर का होता है, और आपकी मदर अगर उस दाग को साबुन से धोती है या आप खुद धो के देखिएगा, वो दाग जो है रेडिश ब्राउन कलर का हो जाएगा। क्यों? साबुन में होता है वॉशिंग सोडा। वॉशिंग सोडा कैसा साल्ट है? बेसिक साल्ट है। Is that clear now? Now question number thirteenth, a salt can be produced by reaction between option number A reactive metal and an acid, acid and base, metal oxide and water, both A and B. आपका टाइम शुरू होता है अभी। और आपका सही आंसर है बोथ ए एंड बी। ये तो आपने पढ़े होंगे ना। देखो जब कोई मेटल एसिड से रिएक्ट करता है, रिएक्टिव मेटल मतलब जो एक्टिविटी सीरीज में हाइड्रोजन से ऊपर लाई करता है, वो एसिड के हाइड्रोजन को रिप्लेस कर देगा, खुद आके एसिड के अनायन के साथ बैठ के साल्ट बना लेगा। एसिड बेस के बीच में न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन होता है, जिसकी वजह से साल्ट और पानी बनना ही बनना है। अब मेटल ऑक्साइड और वाटर को मैं गलत क्यों कह रहा हूँ? क्योंकि मेटल ऑक्साइड और वाटर जब मिलेंगे तो बेस बनाएँगे। क्या बनाएँगे? बेस। इस वजह से इसका ऑप्शन डी आएगा, बोथ ए एंड बी। आपका next question number fourteenth, identify the correct statement among the two. दो स्टेटमेंट दे रखी हैं। पहली statement, reactivity of aluminium decreases when it is dipped in nitric acid. और सेकंड स्टेटमेंट है, a protective layer of aluminium nitrate is formed due to which reactivity decreases. Option number A, statement 1 is correct, second is incorrect. So option number B, 1 is incorrect, second is correct. C, both statements are correct and second is also the correct explanation of the first. Option number D, both statements are correct but second is not correct explanation of first statement. आपका टाइम शुरू होता है अभी।
और आपका बिल्कुल सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी। देखो जब एल्युमिनियम नाइट्रिक एसिड से रिएक्ट करेगा तो उसके ऊपर एक लेयर बन जाएगी एल्युमिनियम नाइट्रेट की, जिसकी वजह से उस लेयर के नीचे जो एल्युमिनियम है वो तो आपका क्या हो जाएगा, हिडन हो जाएगा। किसके खिलाफ, नाइट्रिक एसिड के खिलाफ, जिसकी वजह से उसमें आगे रिएक्शन हो ही नहीं पाएगा। ये इस वजह से दोनों स्टेटमेंट ठीक हैं और जो सेकंड जो स्टेटमेंट है वो पहली स्टेटमेंट का सही रीजन दिया गया आपको। क्लियर हो गया आपको ना। क्वेश्चन नंबर आपका अगला क्वेश्चन आपके सामने आएगा, question number 15, an acid obtained by destructive distillation of wood which in turn gives acetic acid is option A oxalic acid, pyroligneous acid, chloroacetic acid, citric acid. आपका टाइम शुरू होता है अभी और इसका बिल्कुल सही आंसर है it acid is pyroligneous acid. देखिए ये क्वेश्चन टेंथ क्लास की बुक में कहीं नहीं दे रखा है। You have to learn this question and this question has been asked twice in N.T.S.E stage 1 in two different states. Okay, please इसे आप याद कीजिएगा कि जब वुड की हम डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन करते हैं तो कौन सी एसिड बनती है, it is pyroligneous acid. Is that clear? Now question number sixteenth, when sodium carbonate reacts with silica it gives option number A soda glass, B option, option number B water glass, option number C Crookes glass, option number D Pyrex glass. आपका टाइम शुरू होता है अभी और आपका बिल्कुल सही आंसर है option number D Pyrex glass. ये क्वेश्चन भी आपकी बुक में नहीं दे रखा है टेंथ क्लास के सिलेबस में। You have to remember this question. Okay, जब सोडियम कार्बोनेट और सिलिका, सिलिका कहाँ मिलता है, रेत में मिलता है। कहाँ मिलता है, रेत में मिलता है। ओके, इस वजह से इसका ऑप्शन आएगा पायरेक्स ग्लास। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है question number seventeen, in order to decrease the rate of setting of cement which compound is mixed in it? Option number A slaked lime, option number B calcium carbonate, option C gypsum, option C alumina. आपका टाइम शुरू होता है अभी ये क्वेश्चन भी N.T.S.E में पूछा हुआ क्वेश्चन है, हालाँकि आपके सिलेबस का नहीं है, इसे भी याद रखिएगा प्लीज। आपका सही ऑप्शन है बिल्कुल it is gypsum. Gypsum is added to this cement ताकि उसका जो रेट है सेट होने का वो डिक्रीज हो जाए। क्या हो जाए, थोड़ा डिक्रीज हो जाए। क्योंकि सीमेंट की खासियत होती है उसमें पानी मिलाती, जैसे आपका पीओपी सेट हो जाता है ना, ऐसे सीमेंट भी सेट होने की पूरी कोशिश करता है। तो थोड़ी देर तक रहे वो, थोड़ी देर तक रहे वो उसी कंडीशन में, तो उसमें हम जिप्सम मिला देते हैं। क्या मिला देते हैं, जिप्सम हम मिला देते हैं। ओके, याद रखना अगले साल इलेवंथ क्लास में जब आपको सीमेंट की मैन्युफैक्चर सिखाई जाएगी कंपाउंड में, ठीक है। नाउ अगला क्वेश्चन आपके सामने आएगा, question number eighteen, which one of the following oxides will give pink color when treated with phenolphthalein indicator? Option number A, nitric oxide, option number B, calcium oxide, option number C, carbon dioxide, option number C, nitrogen dioxide. अगर आपको इंडिकेटर्स की कहानी याद है तो आप कर लेंगे इस क्वेश्चन को आराम से, ठीक है। आपका टाइम शुरू होता है अभी, और आपका बिल्कुल सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि देखो नाइट्रिक ऑक्साइड में नाइट्रोजन है, कार्बन डाइऑक्साइड में कार्बन है, और डी ऑप्शन में भी नाइट्रोजन है, तो ये तीनों नाइट्रोजन कार्बन कैसे नॉन मेटल्स हैं। तो ये ऑक्साइड भी कैसी है आपकी, एसिडिक ऑक्साइड है। अकेला जो कैल्शियम ऑक्साइड में जो कैल्शियम है वो मेटेलिक ऑक्साइड है, और मेटेलिक ऑक्साइड किस नेचर की होती है, बेसिक नेचर की होती है। और आपको पढ़ाया गया है कि फिनोल्फथलीन जो खुद कलरलेस होता है, जब हम उसको किसी बेस से ट्रीट कराते हैं तो उसका कलरलेस जो कलर है क्या बन जाता है, पिंक बन जाता है। इस वजह से इसका आंसर है calcium oxide. Okay, now question number nineteen आपके सामने है, which of the following oxy acids of phosphorus is monobasic. Phosphorus की ना कुछ एसिड्स के फॉर्मूला आपको दे रहा है। Option number A H three P O four, option number B H three P O three, question number C option H three P O two, H four P two O seven. आपका टाइम शुरू होता है अभी, और आपका बिल्कुल सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी। कल जो लेक्चर हुआ था वहाँ मैंने इन चारों के आपको स्ट्रक्चर बना के बताया था कि H three P O two में एक ही ओ एच बॉन्ड होता है, जिसकी वजह से एक एच प्लस को रिलीज कर देगा ये। इस वजह से इसमें H three P O two जो है वो आपका मोनोबेसिक एसिड है। ओके, now ये ट्वेल्थ क्लास के अंदर स्ट्रक्चर्स दे रखे हैं फिफ्टीन ग्रुप एलिमेंट्स के अंदर। Now question number twentieth, In the end of manufacturing of cement, फिर कोमा, फिर सीमेंट ही आता, cement is mixed with the clinkers, कि मतलब सीमेंट को जब मैन्युफैक्चरिंग खत्म होती है तो सीमेंट में क्या मिलाते हैं क्लिंकर्स के साथ। क्लिंकर्स क्या होते हैं, जो एक तरह से समझ लीजिए कि रॉ सीमेंट जो गिरती है तो उसको प्रॉपर सीमेंट बनाने के लिए उसमें क्या मिलाते हैं। Option number A gypsum powder, magnesium powder, alumina powder, none of these. आपका टाइम शुरू होता है अभी पहले, और आपका बिल्कुल सही आंसर है नन ऑफ these. क्यों? यहाँ पे कैल्शियम कार्बोनेट मिलाते हैं उसके अंदर, क्या मिलाते हैं? कैल्शियम कार्बोनेट, जो इसमें दे ही नहीं रखा है इन्होंने ऑप्शंस में। Is that clear now? Now आपका अगला सवाल आएगा question number twenty first, the pH of ten की power minus six normal K O H solution is. ये न्यूमेरिकल आप सॉल्व कीजिएगा इसको, ठीक है। Option number A six, option number B seven, C option eight, D option none. आपका टाइम शुरू होता है अभी, और कर लिया होगा शायद आप लोगों ने, थोड़ी देर और रुक जाता हूँ, ठीक है, फिर आपको बताऊंगा इसका सही आंसर क्या आएगा। कर लीजिए आप फटाफट, पहले आप क्वेश्चन को सॉल्व आराम से, दो स्टेप का है क्वेश्चन वैसे, और आपका सही आंसर आएगा ऑप्शन नंबर सी। आपने ऐसे ही किया होगा ना, पहले आपने जो एन दे रखा है नॉर्मेलिटी, उसे मोलैरिटी में बदला होगा by using the equation normality is equal to molarity into acid, acidity. तो नॉर्मेलिटी की जगह तो पुट किया होगा टेन की पावर माइनस सिक्स, मोलैरिटी आपको निकालनी है और इस बेस की एसिडिटी वन है तो मोलैरिटी भी आपका टेन की पावर माइनस सिक्स आ जाएगा। ओके, उसके बाद आपने क्या किया, क्यू एच को ब्रेक किया होगा के प्लस में और ओ एच नेगेटिव में, तो जो कंसंट्रेशन के ओ एच की है जो आपकी मोलैरिटी में आई टेन की पावर माइनस सिक्स, तो वही कंसंट्रेशन ओ एच नेगेटिव की होगी टेन की पावर माइनस सिक्स। फिर आपने लगाया होगा formula ionic product of water का, K W is equal to H plus multiply O H negative. K W के नीचे आपने पुट किया होगा टेन की power minus fourteen, H plus निकालना है, ओ एच की वैल्यू पुट करोगी टेन की पावर माइनस सिक्स, इससे एच प्लस कितना आ गया टेन की पावर माइनस एट, तो पी एच भी आ गया एट आपका। ओके, अब आपका अगला सवाल आएगा question number twenty second, one of the constituents in one of the constituents in Portland cement is iron oxide F E two O three. इसका क्या फंक्शन है? पहला फंक्शन ऑप्शन ए में To impart soundness to cement when present in small amount. Option number B, to make the cement of high quality. Option number C, to impart characteristic grey color, strength and hardness to the cement. Option number D, to increase the strength and reduce the setting time. आपका टाइम शुरू होता अभी। देखिए सीमेंट वाले क्वेश्चन टेंथ में नहीं होते हैं, इलेवेंथ क्लास से उठाए गए हैं। और इसका सही ऑप्शन है option number D. F E two three मिलाने के बाद सीमेंट की स्ट्रेंथ बढ़ती है और उसका सेटिंग टाइम भी बढ़ जाता है। सॉरी, बढ़ नहीं जाता, घट जाता है, रिड्यूस करना है। ओके, तो आपका अगला क्वेश्चन आएगा question number twenty three, identify an acidic salt. आपको एसिडिक साल्ट को आइडेंटिफाई करना है। Option number one sodium chloride, option number B sodium sulphate, option number C cupric sulphate, option number D sodium phosphate. दिमाग लगाइएगा थोड़ा सा, आपका टाइम शुरू होता है अभी। और आपका बिल्कुल सही आंसर है option number C cupric sulphate. ये एसिडिक साल्ट हमने ढूंढना है। तो देखो जो पहला साल्ट है न्यूट्रल है, अगला भी न्यूट्रल है और चौथा भी न्यूट्रल है, क्योंकि सभी स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस से मिलके बने हुए हैं। केवल सी ऑप्शन एसिडिक है क्योंकि इसमें जो बेस है क्यूप्रिक हाइड्रोक्साइड वो वीक बेस है, और जो सल्फ्यूरिक एसिड है एक स्ट्रॉन्ग एसिड है, जिसकी वजह से जो साल्ट है वो एसिडिक साल्ट कहलाएगा आपका। ओके, आपका next question number twenty fourth आपके सामने है। When sulfur dioxide is dissolved in water, it forms option number A sulfuric acid, pyrosulfuric acid, sulfurous acid, none of these. आपका टाइम शुरू होता है अभी। और आपका बिल्कुल सही आंसर है option number C sulphurous acid. देखो जब SO2 plus H2 आप करोगे तो कंबाइन कराना है, बनेगा H2SO3, और H2SO3 को ही कहते हैं हम सल्फ्यूरस एसिड। ये सल्फर की ऑक्सो एसिड्स हैं कुछ, इन्हें भी आप ट्वेल्थ क्लास में पढ़ेंगे, इनके स्ट्रक्चर्स वगैरह सब कुछ। Okay, now question number twenty fifth आपके सामने आ रहा है।
A solution turns blue litmus into red. Its pH is likely to be option number 1, 7, 4, 10, 12। बहुत आसान क्वेश्चन है, कर लिया भी होगा, टाइम देते हैं फिर भी आपको 10 सेकंड का। आपका टाइम शुरू होता है अभी। और बिल्कुल सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि देखो ब्लू को रेड कौन करता है, एसिड करता है, तो 7 तो न्यूट्रल साल्ट, न्यूट्रल सॉल्यूशन है, 10 और 12 कैसे आपके अल्कलाइन सॉल्यूशन है, तो एक बच्चा ऑप्शन नंबर बी 4 वाला जो है कि खुद एसिडिक सॉल्यूशन है, इस वजह से इसका बी आंसर है। आपका अगला क्वेश्चन आपके सामने आएगा, question number 26, identify the correct formula of washing soda. Option number A N A two C O three, N A two C O three point N H two आएगा कि चलो ऑप्शन डी सी चेक करते हैं आगे, ऑप्शन सी देखते हैं, N A two C O three का whole twice, N A two C O three point N H two, yes देखिए क्या आंसर होगा इसका। और अभी आपके पास टाइम शुरू हो रहा है, पहले ये तो बुक से उठाया हुआ क्वेश्चन आपका आसान है, आता रहता है। और बिल्कुल सही आंसर है N A two C O three point ten H two O, ये है correct formula of washing soda. Okay, अब आपका क्वेश्चन नंबर 27 आपके सामने आएगा। Which one is the constituent of baking powder? Option number A citric acid, option number B acetic acid, option number C tartaric acid, option number D oxalic acid. बेहद आसान क्वेश्चन है, टाइम देते हैं आपको 10 सेकंड का। और आपका बेहद आसान आंसर है, कर लिया होगा आप लोगों ने, टार्टरिक एसिड। टार्टरिक एसिड के साथ और कौन होता है? बेकिंग सोडा। ये दो याद रखिएगा प्लीज, ये क्वेश्चन कई बार आया हुआ है N.T.S.E exam में। ओके, आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा question number 28, which acid is called king of chemicals? Option number A phosphoric acid, acetic acid, hydrochloric acid, sulphuric acid. आपका टाइम शुरू होता है अभी।
और आपका बिल्कुल सही ऑप्शन है सल्फ्यूरिक एसिड। प्लीज इसे याद रखिएगा, ये फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है। ओके, सल्फ्यूरिक एसिड को हम कहते हैं किंग ऑफ केमिकल्स। ओके, आपका सेकंड लास्ट क्वेश्चन आपके सामने आएगा अभी। Which of the following salt when dissolved in distilled water give pH less than 7? Option number A, sodium sulfate, sodium acetate, ammonium sulfate, sodium chloride. आपका टाइम शुरू होता है अभी। और इसका आंसर है इट इज अमोनियम सल्फेट। क्यों? अमोनियम सल्फेट के अंदर जो अमोनियम हाइड्रोक्साइड था बेस, वो एक वीक बेस है। सल्फेट कहाँ से आया? सल्फ्यूरिक एसिड से आया, जो स्ट्रॉन्ग एसिड है। इस वजह से जो साल्ट है ये एसिडिक साल्ट है। और पीएच भी उसने पूछा क्वेश्चन में 7 से कम होना चाहिए, तो इसका मतलब जो साल्ट का है सॉल्यूशन वो खुद एसिडिक होना चाहिए। जो कौन बनाएगा? एक एसिडिक साल्ट बनाएगा। जो सोडियम सल्फेट है वो न्यूट्रल साल्ट है, सोडियम एसिटेट एक बेसिक साल्ट है, सोडियम क्लोराइड एक खुद न्यूट्रल साल्ट है। ओके, और आपके आज की क्विज का आखिरी क्वेश्चन आपके सामने रहेगा। The pH of 0.1 M sodium hydroxide solution is option number A 13, 12, 11, 10। सवाल को सॉल्व कीजिए, आपका टाइम शुरू हो रहा है और मैं टाइम के बाद भी आपको 10 सेकंड और देता हूँ सवाल को सॉल्व करने के लिए। ये सेम वैसे क्वेश्चन है जैसे हमने पहले क्यू एच किया था। ओके, होपफुली आपने कर लिया होगा और इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए। क्लियर हो गया? समझ गए होंगे आप लोग क्या करना है आपको। 0.1 को ना 10 की पावर में बदल लीजिएगा, 10 की पावर माइनस वन एम है एक तरह से, ठीक है। तो जो कंसंट्रेशन सोडियम हाइड्रोक्साइड की है वही कंसंट्रेशन आपकी किसकी है, ओ एच नेगेटिव की है। फिर आप के डब्ल्यू को लगाते एच प्लस निकालोगे, क्लियर हो गया, जो आपकी आएगी टेन की पावर माइनस थर्टीन, तो पी एच क्या आ जाएगा 13। तो ये आज के 30 क्वेश्चंस थे चैप्टर कहाँ से, एसिड बेस एंड साल्ट्स में से। तो होपफुली आपने एंजॉय किया होगा और जिन्होंने ज़्यादा सही करेक्शन दिए हैं उनकी तैयारी फिर सही चली N.T.S.E exam point of view से। तो मैं ऐसी क्विजेस और भी लेके आऊँगा जिसमें N.T.S.E से रिलेटेड क्वेश्चंस, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ताकि आपको पता चले कि चैप्टर को हमने कैसे पढ़ना है और क्या तैयारी हमने करनी है बोर्ड पॉइंट ऑफ व्यू से और कॉम्पिटिटिव पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा हो please like it, share between your friends and subscribe my channel अगर आप पहली बार जुड़े हैं। Okay, thank you very much.